तो नमस्कार, आज हम लोग बात करने वाले हैं Ranchi University understanding India set B vac, ठीक है, यानी कि vac 1B का पेपर, इसमें understanding India आपका और साथ ही global citizenship education mix है, ठीक है। कुल मिला के 100 क्वेश्चन है और इसको क्वालिफाई करने के लिए आपको 40 नंबर लाने हैं, ठीक है। टाइमिंग 3 घंटा था, आप सभी को मालूम है। और यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं, तो सभी एक नंबर या क्वेश्चन आए ना, हम्म, चलिए अब हम लोग आंसर करते हैं, आप लोग मैच करते जाइएगा। और अगर आप इन फ्यूचर में एग्ज़ाम देने वाले हैं, जैसे कि 2025 में, 26 में या 27 में, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा और नोट करते चलिएगा, ठीक है। और जो लोग एग्ज़ाम दे के आए हैं वो लोग मैच करते चलिएगा, कितना क्वेश्चन सही हो रहा है। 40 को सही होना है, ठीक है, 40 को सही नहीं होगा तो फिर आप फेल हो जाइएगा। पहला क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में सीखने का प्रमुख माध्यम क्या था? तो प्राचीन भारत में कंठस्थ करवाया जाता था, ठीक है, मौखिक था, ओनली मौखिक, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा, भारतीय परंपरा में कुल कितने पुराण हैं? तो भारतीय परंपरा में कुल 18 पुराण हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, विक्रमशिला विश्वविद्यालय को किसने नष्ट किया? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय इसको स्थापना किया था धर्मपाल ने और इसको तोड़ फोड़ किया था बख्तियार खिलजी ने, ऑप्शन सी। मारते साला को दो लाख तोड़ के चला गया। नेक्स्ट है हमारा, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। पांचवा है हमारा, मदरसा का अर्थ क्या है? ठीक है, तो मदरसा मतलब होता है स्कूल। इस्लाम धर्म में स्कूल को मदरसा कहा जाता है। अगला है हमारा, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा वुड्स डिस्पैच को कहा जाता है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है हमारा, भारत में शिक्षा का पिता, सॉरी, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का पिता किसे कहा जाता है? तो देखिए, अंग्रेजी शिक्षा का पिता किसे कहा जाता है? हाँ, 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 लॉर्ड मैकाले इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। आगे देखते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 8, और इसमें पूछा गया है कि आईसीएस छोड़ने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? मतलब कि इंडियन सिविल सर्विस, ठीक है, छोड़ने वाले प्रथम भारतीय सुभाष चंद्र बोस जी थे। ज्वाइन किए और फटाक से छोड़ दिए, मारो अंग्रेजों की नौकरी को लात। नेक्स्ट है हमारा 9 नंबर, शैक्षणिक सुधारों के लिए कोठारी आयोग कब बनाया गया? तो शैक्षणिक सुधार के लिए कोठारी आयोग जो बनाया गया 1964 में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे 10वां क्वेश्चन, प्रथम शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? ठीक है, तो प्रथम शिक्षा आयोग के अध्यक्ष थे हमारे एस राधाकृष्णन, ठीक है, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, 5 सितंबर इसी की याद में मनाया जाता है शिक्षक दिवस। 11 नंबर हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के संस्थापक, हाँ सॉरी अध्यक्ष कौन है? तो के कस्तूरीरंगन इसका राइट आंसर हो जाएंगे, ऑप्शन बी के कस्तूरीरंगन, ठीक है।
बारह नंबर है, एक मिनट, यहाँ पे मैंने आपको सेट नहीं दिखाया, ये कौन सा सेट का पेपर है, तो यह आपका सीरीज डी का पेपर है, ठीक है। चलिए बारह नंबर में या ग्यारह नंबर में थे हम लोग, ठीक है, तो ये है हमारा बारह नंबर। भारत में प्रथम औद्योगिक नीति कब प्रारंभ की गई? ठीक है, तो भारत में प्रथम औद्योगिक नीति जो प्रारंभ की गई सी आर दास के द्वारा किया गया, ठीक है। एक मिनट यार, मैं कहाँ गया, सी आर दास नहीं, <laughs> सॉरी, 1948 का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, तेरह नंबर हमारा क्वेश्चन है, किसने बांधों को आधुनिक भारत का मंदिर कहा? ठीक है, तो देखिए आधुनिक भारत का मंदिर पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा, ये जो मंदिर हैं, ठीक है, आधुनिक भारत के बांध को। और इसमें सबसे पहले शुरू हुआ था फिर नदी घाटी परियोजना, इसमें दामोदर नदी घाटी परियोजना भारत की प्रथम नदी घाटी परियोजना थी, ठीक है। अगला है, भारत में हरित क्रांति का शुभारंभ कब हुआ? तो उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ ईस्वी में शुभारंभ हुआ। अगला है हमारा पंद्रह नंबर, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? तो जय जवान जय किसान का नारा दिया था, हाँ हाँ हाँ, लाल बहादुर शास्त्री, हम्म, लाल बहादुर शास्त्री जी ने, जय जवान जय किसान, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सोलह नंबर, भारत का लौह पुरुष कौन है? ठीक है, आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाने जाते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, ऑप्शन ए। सत्रह नंबर है, भारतीय नाभिकीय कार्यक्रम का पिता किसे कहा जाता है? भारतीय नाभिकीय कार्यक्रम का पिता जो है होमी जहांगीर भाभा जी को कहा जाता है, यहाँ पे हमारा हो जाएगा, ठीक है। और इनका एक रिसर्च सेंटर भी है इनके नाम से, ट्राम्बे महाराष्ट्र में, ऑप्शन सी हो जाएगा। अठारह नंबर है, औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे का मुख्य लक्ष्य क्या था? तो देखिए अर्थव्यवस्था को ओपन करना था, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अनुमति मुक्त और आरक्षण मुक्त। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे उन्नीस नंबर, भारतीय संविधान का कौन सा भाग मूलभूत अधिकारों से संबंधित है? तो देखिए भाग तीन में मौलिक अधिकारों को रखा गया है, भाग चार में मौलिक कर्तव्यों को। बीस नंबर है, कौन सा धार्मिक समुदाय सी ए ए, ठीक है, 2019 के अंतर्गत पात्र नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा मुस्लिम। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे इक्कीस नंबर, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद समानता के अधिकार से संबंधित है? ठीक है, तो समानता का अधिकार आर्टिकल 14 इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाईस नंबर है हमारा, भारतीय संविधान में कौन सा मूल अधिकार नहीं है? ठीक है, तो देखिए संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार की श्रेणी से हटा दिया गया है, ऑप्शन डी राइट होगा। तेईस नंबर है, कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान की आत्मा है? तो अनुच्छेद बत्तीस को भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है, क्योंकि इसमें आप कोई भी अगर आपको डाउट किसी प्रकार का दिक्कत है तो आप सुप्रीम कोर्ट तक अपनी आवाज़ को पहुंचा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा, भारतीय संविधान में कुल कितने मूलभूत अधिकार हैं? ठीक है, तो भारतीय संविधान में टोटल छः मूलभूत अधिकार हैं, ऑप्शन सी राइट होगा। पच्चीस नंबर है, किस संवैधानिक संशोधन को लघु संविधान कहा जाता है? तो बयालीसवां संविधान संशोधन को लघु संविधान कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा, भारतीय संविधान का कौन सा भाग नागरिकता का निर्वचन करता है? ठीक है, तो भारतीय संविधान का कौन सा भाग नागरिकता है? नागरिकता के लिए भाग दो है। ठीक है, ऑप्शन बी ये हो जाएगा राइट आंसर। सत्ताईस नंबर है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद समाज सॉरी समान नागरिक संहिता से संबंधित है? ठीक है, तो समान नागरिक संहिता से हमारा कौन सा अनुच्छेद संबंधित है? और राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अनुच्छेद चौवालीस। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे, किस संविधान संशोधन द्वारा शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया है? तो छियासीवां संविधान संशोधन हो जाएगा right answer option D. Next है हमारा उनतीस नंबर, नीति निर्देशक तत्व किस संविधान से लिए गए हैं? तो आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? Doctor Vyomesh Chandra Banerjee, W C Banerjee इसके राइट आंसर हो जाएंगे तीस का बी। अगला है हमारा, झारखंड की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा दामोदर सबसे लंबी नदी है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है हम देखते हैं तो बत्तीस नंबर, झारखंड का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? ठीक है, मैथन बांध जो कि धनबाद में है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तैंतीस नंबर है हमारा, हिमालय श्रेणी की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी कौन सा है? तो देखिए हिमालय का सबसे ऊंचा चोटी है माउंट एवरेस्ट, ऑप्शन ए। ठीक है, आगे देखते हैं चौंतीस नंबर हो जाएगा, राजमहल की पहाड़ियाँ भारत के किस राज्य में स्थित है? तो झारखंड इसका सही उत्तर हो जाएगा, राजमहल ट्रैप, ठीक है, इंग्लिश में बोलते हैं। अगला है हमारा, निम्नलिखित में कौन भारत को उत्तरी शीत हवाओं यानी कि ठंडी हवाओं से संरक्षित रखता है? तो हिमालय इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। छत्तीस नंबर देख लेते हैं, तो पूछा गया है कि कौन सी भौगोलिक रेखा झारखंड को दो भागों में बांटती है? ठीक है, तो कर्क रेखा इसका राइट आंसर हो जाएगा। कर्क रेखा भारत को दो बराबर भागों में बांटती है, आठ राज्यों से होकर गुजरती है। सैंतीस नंबर है हमारा, निम्न में कौन सी दामोदर नदी की सहायक नदी नहीं है? तो देखिए सोन दामोदर की सहायक नदी नहीं है, यह आपका अलगे साइड में बहता है, ठीक है, पलामू साइड में, पलामू उस गढ़वा साइड में, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो बंगाल का शोक दोस्तों किसको कहा जाता है? दामोदर को ही कहा जाता है यार। नेक्स्ट है हम देख लेते हैं तो हमारा क्वेश्चन है उनचालीस नंबर, भारत में सोने के सिक्के प्रारंभ किस राजवंश ने किया? तो कुषाण राजवंश ने सोने के सिक्के जारी किए। अगला चालीस नंबर क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु कौन थे? चाणक्य थे गुरु चंद्रगुप्त मौर्य के। नेक्स्ट देख लेते हैं तो है हमारा मीनार और गुंबद जैसे स्थापत्य प्रयुक्त किए गए, ठीक है। मीनार और ऐसे जो स्थापत्य हैं ये मुगलों के द्वारा बनाए गए हैं। नेक्स्ट आगे देखते हैं, क्वेश्चन है दीन ए इलाही का जनक कौन था? ठीक है, तो दीन ए इलाही के जनक थे अकबर, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तैंतालीस नंबर है हमारा मनसबदारी प्रथा का प्रारंभ किसने किया? तो राइट आंसर हो जाएगा मनसबदारी प्रथा अकबर यानी कि मुगल, ऑप्शन बी। चौवालीस नंबर है सबसे नवीन वेद कौन सा है? ठीक है, तो सबसे नवीन वेद आपका हो जाएगा अथर्ववेद, ठीक है, और सबसे पुराना ऋग्वेद। आगे देखते हैं जजिया कर का प्रारंभ किसने किया? तो जजिया कर अकबर नहीं यार, सॉरी अकबर ने तो बंद किया था। और राइट आंसर हो जाएगा हमारा कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक। आगे देखते हैं छियालीस नंबर, मेघदूत पुस्तक किसने लिखी? तो मेघदूत के रचयिता हैं कालिदास, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सैंतालीस नंबर है संस्कृत व्याकरण, संस्कृत व्याकरण पर लिखी पुस्तक अष्टाध्यायी के लेखक कौन है? तो अष्टाध्यायी के लेखक हैं पाणिनि, ठीक है, और इन्हें संस्कृत व्याकरण का पितामह कहा जाता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, इसमें पूछा गया है कि धम्म घोष के नीति की घोषणा किसने की? ठीक है, धम्म घोष के नीति की घोषणा किसने की है? तो अशोक इसका राइट आंसर हो जाएंगे। उनचास नंबर क्वेश्चन है हमारा, चरक संहिता ज्ञान के किस क्षेत्र से संबंधित है? ठीक है, तो चरक संहिता जो है एक हमारा मेडिकल लाइन से संबंधित है, ठीक है, तो मेडिसिन इसका राइट आंसर हो जाएगा। महर्षि चरक, इन्होंने ही लिखा है चरक संहिता को। मैंने इसके बुक को भी दिखाया है, अगर आपने नहीं देखा होगा तो देख सकते हैं, मैंने इसका बुक प्रचार करवाया था यार, मतलब अपने से बताया था कि आपको पढ़ना चाहिए चरक संहिता। अकबरनामा पुस्तक किसने लिखी? ठीक है, तो अकबरनामा को लिखा है अबुल फजल ने, जो कि अकबर के दरबारी कवि थे, ऑप्शन डी। इक्यावन नंबर है हमारा, यहाँ से क्वेश्चन शुरू होते हैं और यहाँ के एक दो क्वेश्चन ऐसे हैं जिसका आंसर मुझसे भी गलती हो सकती है, ठीक है। पर्यावरण नारीवाद के पीछे क्या विचार है? ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, पर्यावरण संरक्षण में महिलाएं महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती हैं। अगला है बावन नंबर, इसमें पूछा गया है कि vindication of the right of womens ये बुक को किसने लिखा है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी मैरी वाल आ, वॉलस्टोनक्राफ्ट। ठीक है, आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा 53 नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नतम लिंगानुपात किस भारतीय राज्य में है? ठीक है, तो निम्नतम लिंगानुपात जो है हमारा हरियाणा राज्य में है और अभी तक कोई जनगणना नहीं हुआ। 2021 में होना चाहिए था, 24 आ गया, कोई जनगणना नहीं और कोई इसका किसी का भी ध्यान नहीं जा रहा इस तरफ। मैं अगर बोलूँगा तो मेरे बात को कहाँ तक पहुँचेगा। हम्म, चलिए फिर भी मैं बोलता हूँ जो सही है उसके पीछे। द थ्योरी ऑफ जस्टिस पुस्तक को किसने लिखा? ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? John Rawls, sir John Rawls. आगे देखते हैं 55 नंबर, इसमें है कि भारत में 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वोच्च लिंगानुपात किस राज्य का है? सबसे ज़्यादा लिंगानुपात जो है केरल राज्य का है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, किसने कहा था न्याय निष्पक्षता है? ठीक है, तो न्याय निष्पक्षता है जॉन रॉल्स ने कहा था। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 57, इसमें हमारा है आ, भारतीय सामाजिक न्याय का पिता कौन है? भारतीय सामाजिक न्याय का पिता doctor B R Ambedkar, option A इसका राइट आंसर होगा। 58 नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक चला था? तो 1914 से 18 तक, ऑप्शन ए सॉरी सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, पहली बार अणुबम का परीक्षण किसने किया? ठीक है, तो फर्स्ट टाइम जो अणुबम सॉरी कहाँ पे किया गया? तो जापान के हिरोशिमा में किया गया, फिर नागासाकी में, 6 जून और 9 जून 1945। नेक्स्ट है हमारा तो क्वेश्चन है एनपीटी इज रिलेटेड. तो देखिए दोस्तों, न्यूक्लियर पावर टेस्ट होता है इसका में, और इसमें नाभिकीय एनर्जी न्यूक्लियर एनर्जी से जुड़ा हुआ है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इकसठ नंबर देखते हैं, पूछा गया है कि भारत के प्रथम नाभिकीय परीक्षण ऑपरेशन का नाम क्या था? ठीक है, तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा स्माइलिंग बुद्धा, यानी कि बुद्ध का मुस्कुराता हुआ चेहरा, ऑप्शन सी। 100 क्वेश्चन है इसलिए मैं बीच में कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ, नहीं तो अभी बोलता। 100 क्वेश्चन करने में हालत ख़राब हो जाता है एक बार में, एक निकास में। अगला है नाटो की स्थापना किस वर्ष हुई? तो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसमें पूछा गया है कि मृदु शक्ति की संकल्पना किसने दी? ठीक है, तो मृदु शक्ति की जो संकल्पना है वह दिया है जोसेफ नाई ने। नेक्स्ट है हमारा 64 नंबर C T B T. C T B T क्या है जी? कॉम्प्रिहेंशन टेस्ट बैंड ट्रीटी, कहाँ पे लिखा है? Comprehensive, comprehensive test ban treaty, option A इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसमें अगर आप बन जाएंगे इसके सदस्य, एक प्रकार का संस्था है, तो आप अपने देश में परमाणु परीक्षण नहीं कर सकते हैं। भारत इसका सदस्य नहीं है। राष्ट्रों के मध्य राजनीतिक पुस्तक किसने लिखे? ठीक है, पॉलिटिक्स एमंग नेशन, इस बुक को लिखा है एच जे मॉर्गेनथाउ ने। नेक्स्ट हम देख लेते हैं तो 66 नंबर क्वेश्चन, इसमें है हमारा सतत विकास की संकल्पना। अरे बेटा <laughs> अचानक से डॉगी भौंकने लगता है यार, मैं डर गया। सतत विकास की संकल्पना निश्रित हुई, ठीक है, तो सतत विकास की संकल्पना निश्रित हुई कब हुई? तो ब्रुंटलैंड आयोग के टाइम पे हुई थी, ठीक है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है हमारा पृथ्वी सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? तो दोस्तों पृथ्वी सम्मेलन जो है हमारा उन्नीस सौ बानवे ईस्वी को हुआ था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और रियो डी जेनेरियो में हुआ था। पूछा भी गया है कि पृथ्वी सम्मेलन कहाँ पे हुआ था फर्स्ट टाइम, तो रियो डी जेनेरियो जो कि ब्राज़ील की राजधानी है, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा उनहत्तर नंबर, पश्चिम बंगाल में मैंग्रोव वन कहाँ पाए जाते हैं? तो देखिए पश्चिम बंगाल में जो हमारा मैंग्रोव वन है यह सुंदर वन के जंगलों में पाया जाता है। अगला है हमारा सत्तर नंबर, पश्चिम बंगाल में मैंग्रोव वन, ये हो गया सुंदरवन। पश्चिम बंगाल में मैंग्रोव वन कौन है, ये अलग क्वेश्चन है थोड़ा सा। पश्चिम बंगाल में mangrove man, sorry mangrove man कौन है? जो जो मैंग्रोव जंगल है हमारा मैंग्रोव वन, उनमें बहुत ज़्यादा ये काम किए थे, ठीक है, उनके बचाव में। तो इसका सॉरी जमा ही आ गया यार, सोने का टाइम हो गया फिर भी मैं काम कर रहा हूँ। उमा शंकर मंडल इसके राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है, उमा शंकर मंडल। देखिए आप में से अगर कोई यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो सच बता रहा हूँ दिमाग का दही हो जाएगा और क्या बताऊँ टाइम नहीं मिल पाएगा, बहुत मुश्किल है। ये लाइन जो है दिमागी खेल है भाई, और साथ में आपको अपना पर्सनल लाइफ भी देखना पड़ेगा, मतलब ऑफिस वगैरह, ठीक है। तो अगर आप उतना सह पाएंगे मेंटल प्रेशर तो यूट्यूब में आइए, नहीं तो यूट्यूब वगैरह बस की बात नहीं है। सच बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा मेहनत है, मैं रेस्ट नहीं कर पाता हूँ। कोई भी आदमी देखता है कहता है यार सागर तुम हमेशा या तो मोबाइल पे या फिर लैपटॉप में चलाते रहता है और कुछ नहीं होता तो अपना काम करो यार, पढ़ते रहो, ठीक है। चलिए, जीवन का सार है, जो मेहनत करता है वही आगे बढ़ता है। आप लोग भी मेहनत करते रहिएगा, कभी नहीं रुकना है, ठीक है। पश्चिम, हाँ, जब सांस रुक जाए तब रुकना है, बिना सांस रुके तो रुकेंगे नहीं, चाहे जो हो जाए। ऐसा रखिएगा जज्बा आप लोग भी। क्वेश्चन है हमारा, भीतरकनिका नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? ठीक है, तो भीतरकनिका नेशनल पार्क जो है यह दोस्तों हमारा उड़ीसा में स्थित है। अगला है हमारा बेतला नेशनल पार्क झारखंड के किस क्षेत्र में अवस्थित है? तो बेतला कहाँ पे है? पलामू में है, ठीक है। तो यह छोटा नागपुर के एरिया में आता है, छोटा नागपुर, ऑप्शन बी। अगला है हमारा विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो वाशिंगटन डीसी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
सॉरी यार, विश्व व्यापार संगठन का वो जेनेवा में है। विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है, ठीक है। तो इसका जेनेवा, इसका राइट आंसर हो जाएगा जेनेवा, स्विट्जरलैंड। आगे देखते हैं चौहत्तर नंबर क्वेश्चन, इसमें हमारा पर्यावरण स्थिरता के लिए कितना क्षेत्र वनाच्छादित होना चाहिए? तो देखिए आपका थर्टी थ्री परसेंट एरिया जो है जंगलों से कवर्ड होना चाहिए। सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा, किस जानवर के लिए कूनो नेशनल पार्क समाचार में है? तो देखिए कूनो नेशनल पार्क हाल ही में चीतों को लाया गया था, चीता, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कांजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पे है? एक सिंह वाला गेंडा, असम, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेवेंटी सेवन नंबर है, हाल ही में निम्नलिखित में से कौन सा लूनर, तो चंद्रयान टू इसका राइट आंसर हो जाएगा, सबको जानता है, लॉन्च हुआ था उस टाइम भी, ठीक है। यार इसरो का एग्जाम मैं दिया हूँ कलकत्ता जा कर के दिसंबर में, अभी तक रिजल्ट नहीं आया है। दिसंबर में दिया हूँ, अभी तक रिजल्ट नहीं आया है। बहुत धीरे से काम चलता है अभी, मालूम नहीं, शायद मेरा होगा भी नहीं इसरो में यार, क्योंकि जब मैं एग्ज़ाम देने गया था तो टाइमिंग मिला था हम लोग का दो घंटा एग्ज़ाम में, ठीक है। और टोटल क्वेश्चन कितना था मालूम है <laughs> आप लोग को? एक सौ क्वेश्चन में तीन घंटा मिला है ना, हम लोग को मिला था दो घंटा, और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन थे दो सौ। टोटल पेज जो मिला था, जो हम लोग को कॉपी मिला था question paper, वो छप्पन पेज का question paper मिला था। मेरे पास है, मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ आप लोग को भी। देखिए मैं दिखाई देता हूँ ताकि आप लोग भी आ, मतलब क्या अनुभव हो कुछ कि आप लोग जो एग्ज़ाम दिए हैं बहुत टफ एग्ज़ाम नहीं है, ठीक है। देखिए यहाँ पे इसरो का लोगो है ना, ये आपको दिख रहा होगा इसरो का लोगो ही है ना। और टोटल नंबर ऑफ पेज अब आपको मैं दिखाता हूँ। टोटल नंबर ऑफ पेज यहाँ पे देखिए फिफ्टी सिक्स लिखा होगा, आपको तो दिखता नहीं अच्छा से यहाँ से, मतलब उतना क्लियर नहीं है, ठीक है। फिफ्टी सिक्स पेज है यार, फिफ्टी सिक्स दिख रहा है? नहीं दिख रहा, कोई बात नहीं, इतना मोटा है और दो घंटा टाइमिंग। और उसमें अभी मैं बताता हूँ, तो आप लोग ये आंकिएगा कि आपका जो एग्ज़ाम हुआ है टफ नहीं है, आप लोग मेहनत कम करते हैं। देखिए इसमें हमारा फिफ्टी क्वेश्चन था मैथ का, फिफ्टी क्वेश्चन था रीजनिंग का, फिफ्टी क्वेश्चन था इंग्लिश का, एंड फिफ्टी क्वेश्चन था जीके का। मात्र दो घंटा टाइम, ऊपर से ओ एम आर सीट, और ओ एम आर सीट आपका गोला गोला होता है ना, हम लोग का इस टाइप से था, इस टाइप से, इस टाइप से। मारिए यार कितना मारते हैं आप, ठीक है। तो टफ कंपटीशन में जब आइएगा ना तो आपको ये सारे एग्जाम बहुत इजी लगने लगेंगे, और अगर आप कॉम्पिटिटिव में नहीं आए हैं तो आपको ये सारे एग्जाम लगेगा कि यार पहाड़ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारा क्वेश्चन क्या था, भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार कहाँ पे थे यार? ये इसरो में आया था ना, इसीलिए हमारा ये इधर ध्यान चला गया। चंद्रयान टू, इसरो का फुल फॉर्म मालूम है? I S R O, Indian Space Research Organisation. Father of ISRO कौन कहे जाते हैं मालूम है? और इन्होंने शादी किया था जो फादर ऑफ इसरो कहा जाता है मृणालिनी साराभाई से, विक्रम साराभाई।
चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा भारत में राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की स्थापना कब हुई? तो देखिए हमारा जो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग है इसकी स्थापना हुआ है उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा जल के अधिकतम, जल के और रेखा शर्मा उसके प्रथम अध्यक्ष थे, ये भी नोट कर लीजिएगा, काम देगा आपको फ्यूचर में। जल के अधिकतम प्रयोजन की सिंचाई कौन सी है? ठीक है, तो जल के अधिकतम प्रयोजन की सिंचाई कौन सी है? तो बाढ़, मानसून आधारित ट्यूबवेल सिंचाई या फिर ड्रिप सिंचाई। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ड्रिप सिंचाई, ठीक है, ड्रिप इरिगेशन। नेक्स्ट है हमारा अस्सी नंबर, दक्षिण की गंगा कौन सी नदी है? दक्षिण गंगा के नाम से हम लोग जानते हैं गोदावरी को, वैसे वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। लंबाई कितनी है? चौदह सौ शायद पैंसठ किलोमीटर है, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है जी, एक बार देख लीजिएगा तो चौदह सौ या कुछ होगा, ठीक है। गंगा की लंबाई पच्चीस सौ दस किलोमीटर है ना। नेक्स्ट है हमारा निम्न में कौन सा वैश्विक नागरिक का एक लक्षण है? ठीक है, तो वैश्विक नागरिक का एक लक्षण क्या है इनमें से? बंधुत्व, राष्ट्रवाद, स्थापत्य या नेतृत्व। तो बंधुत्व हो जाएगा हमारा। आगे देख लेते हैं, क्वेश्चन है हमारा 82 नंबर, इसमें पूछा गया है कि कौन सा देश बहुसांस्कृतिक बहुसांस्कृतिक समाज का नेतृत्व करता है? ठीक है, कौन सा देश करता है बहुसांस्कृतिक? तो भारत है जी हमारा, यहाँ पे बहुत प्रकार की संस्कृति है अपना भारत। तिरासी नंबर है, निम्नलिखित में कौन सा संगठन देशों को अल्प अवधि ऋण उपलब्ध कराता है, यानी कि शॉर्ट टाइम के लिए लोन देता है, ठीक है। और यह है हमारा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, आईएमएफ शॉर्ट में बोलते हैं, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से राष्ट्र संघ का उत्तराधिकारी कौन है? ठीक है, राष्ट्र संघ का उत्तराधिकारी देखिए लीग ऑफ नेशन बनाया गया था 1920 में, जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को नहीं रोक पाया था, सॉरी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को बाद बनाया गया था कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर ना हो, लेकिन यह नहीं रोक पाया सेकेंड वर्ल्ड वॉर को और टूट गया। फिर बाद में यूएनओ नाम से बनाइए, यूएनओ, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कौन सा देश यूरोपियन यूनियन का सदस्य नहीं है? देखिए यूरोपियन यूनियन का सदस्य देश कौन नहीं है इनमें से, तो जर्मनी इसका नहीं है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा यूरोपियन यूनियन, और इसकी एक साधी मुद्रा है यूरो। नेक्स्ट है हमारा हूती सैन्य संगठन किस देश से संबंधित है? तो हूती सैन्य संगठन जो है हमारा यह ईरान से संबंधित है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा ईरान। आगे देखते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने प्रमुख अंग हैं? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के हमारे टोटल जो मेन अंग है सिक्स ऑर्गन है, ठीक है, जिसमें सचिवालय आता है, आ, सुरक्षा परिषद आता है, आर्थिक और सामाजिक परिषद आता है, इस तरह से है टोटल। नेक्स्ट है हमारा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है इसका मुख्यालय द हेग में स्थित है, नीदरलैंड, नीदरलैंड का शहर है हेग।
नवासी नंबर है, नीला बॉक्स, हरा बॉक्स, पीला बॉक्स की व्याख्या किस संगठन के द्वारा होता है? तो इसको हम लोग बोलते हैं W T O, world trade organisation, यानी कि विश्व व्यापार संगठन, ठीक है। अगला है हमारा नब्बे नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन जी सेवन का सदस्य नहीं है? तो जी सेवन का सदस्य नहीं है रसिया, बाकी यूएस, इंग्लैंड, कनाडा ये सभी जी सेवन यानी कि ग्रुप सेवन के सदस्य हैं। अगला है हमारा कच्चा तीव कब श्रीलंका को सौंप दिया गया? देखिए कच ये जो है एक छोटा सा द्वीप और इसके लिए भारत और श्रीलंका के बीच मतभेद पाया गया है, उन्नीस सौ चौहत्तर में इसे सौंप दिया गया, ठीक है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है हमारा देशों के मध्य कच्चा तीव द्वीप विवाद में है, तो भारत और श्रीलंका के मध्य, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है हमारा किस देश में रोहिंग्या धार्मिक शोषण का सामना कर रहे हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबको जानता है यार, म्यांमार, रोहिंग्या मुसलमान, ठीक है। अगला है हमारा बहुसंस्कृतिवाद संकल्पना संबंधित है, किससे संबंधित है? तो बहुत सारी संस्कृतियों क्या यानी विभिन्न संस्कृतियों का प्रतिनिधित्व समाज, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 95 नंबर, निम्नलिखित में से कौन बहुसंस्कृतिवाद का मुख्य लेखक है? ठीक है, तो बहुसंस्कृतिवाद के मुख्य लेखक कौन है? आ, विल किल्मिका, ठीक है, ऑप्शन सी। आगे देखते हैं छियानवे नंबर, वैश्विक नागरिकता का विचार आधारित है, वैश्विक नागरिकता का विचार आधारित है, किस पे आधारित है? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा लिंग आधारित नागरिकता पर। आगे देखते हैं संतानवे नंबर क्वेश्चन, किसने राष्ट्रवाद के विचारों की आलोचना की? तो राष्ट्रवाद के जो विचारों की आलोचना की है उनका नाम क्या है? ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर रविंद्रनाथ टैगोर। अंठानवे नंबर है, लैंगिक समानता की संकल्पना है, क्या है लैंगिक समानता की संकल्पना? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा बिना किसी लैंगिक भेदभाव के समान अधिकारों तक पहुंच। आगे देखते हैं 99 नंबर, इसमें पूछा गया है कि नारीवाद की प्रथम लहर संबंधित है, किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर मैं नहीं निकाल पाया हूँ, ठीक है। 100 नंबर है, किसने कहा औरत पैदा नहीं होती है उसे बनाया जाता है, ठीक है, women is not born but made, ठीक है। तो यह कहा था हमारा किसने? कैरोलिन पैटमैन ने या मैरी वाल्सकोर्टा ने? नहीं, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मैरी वाल्स्टोक्राफ्ट ने, ठीक है, ऑप्शन सी। तो 100 क्वेश्चन हो गए। अब आपका एक क्वेश्चन है कि यार हमारा रिजल्ट कब आएगा। देखिए आप लोग मैच कर लीजिएगा, अगर आपका मार्क्स आ रहा है जैसे 50, ठीक है, तो आप ये भी मान के चलिए कि 45 भी हो सकता है, 55 भी हो सकता है, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिसका आंसर एडजेक्ट नहीं मिल पाएगा, ठीक है, तो 5 आप इधर उधर कर सकते हैं। चलिए ये बात तो हो गई, अब हमारा रिजल्ट कब आएगा ये बता दीजिए। तो देखिए दोस्तों आपका जो रिजल्ट है अभी चल रहा है हमारा मई, ठीक है, तो जून तो आएगा नहीं, जुलाई भी नहीं आएगा, अगस्त या सितंबर में आएगा, ठीक है, अगस्त या सितंबर में आपका रिजल्ट आ जाएगा।
चलिए तब तक से क्या कीजिएगा, कोई स्किल सीखिए, पढ़ाई कीजिए, ठीक है। मैथ पे फोकस कीजिए, सेमेस्टर टू में आपका मैथ रहेगा तो मैथ फोकस कीजिए, मैथ पढ़ाई कीजिए। और एक दिन मैं वैसे सेमेस्टर टू का सिलेबस एक बार बता दूंगा, ठीक है, टाइम मिलेगा तो। और अगर आप आपने हमारा दूसरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब नहीं करना है, अगर आपको पसंद नहीं आएगा तो क्या करेंगे, सिंपल सी बात है। सागर साहब है, आप जाके देखिए, अगर आपको नीड लगेगा कि भाई वहाँ पे मैं गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब के अपडेट देता हूँ, ठीक है, तो सागर साहब वाले चैनल पे जाइए एंड एक बार चेक कर लीजिएगा। अगर आपको अपडेट अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा, नहीं अच्छा लगे तो कोई ज़रूरत नहीं है यार, ठीक है। Thank you, bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज मैं क्यूआर कोड वगैरह नहीं दूंगा, जिसको देने का था वो लोग दे दिए, नहीं देने का है तो मत दीजिए, कोई बात नहीं, सब चलता है जी ना। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।